Intraday buy sell signal trading software YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप Intraday ट्रेडर है या Day ट्रेडर है या सक्सेसफुली Day ट्रेडर बनना चाहते हैं बट कंटिन्यूसली लॉस खा रहे हैं तो इस वीडियो को थोड़ा सा टाइम निकाल के देख लीजिए, शायद ये आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज का वीडियो में मैं बेसिकली एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ जो SIDEWAYS MARKET में कैसे काम करना है और कैसे एक फॉल्स कॉल को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे LIVE MARKET में। तो मेरा सामने अभी जो चार्ट खुला है वो ये वो है निफ्टी फार्मा का। तो मैं पहले एक सिंपल चार्ट को एक्सप्लेन करूंगा, उसका बाद SIDEWAYS MARKET का चार्ट खोल के दिखाऊंगा जो SIDEWAYS MARKET में कैसे आप मार्केट से बच सकते हैं। क्योंकि प्रॉफिट करना जैसा मकसद होता है, लॉस से बचना भी वन काइंड ऑफ प्रॉफिट ही होता है। हम लोग हमेशा प्रॉफिट का बारे में सोचते हैं, लॉस रोकने का बारे में नहीं सोच-, सोचते हैं, जो हम लोग के लिए सबसे नेगेटिव पॉइंट है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो में को। और वीडियो शुरू करने का पहले एक बार बता देना चाहता हूँ, अगर आप इस मार्केट में न्यू हैं, अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या हम लोग का थ्रू ज्वाइन होना चाहते हैं, जैसे हम लोग एलिस ब्लू के साथ काम करते हैं, काफ़ी अच्छा ब्रोकर कंपनी है, आप ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आप एलिस ब्लू में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मेरा वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर अकाउंट ओपनिंग का एक फॉर्म मिलेगा, जस्ट फॉर्म को फिलअप कर दीजिए, आपका पास एलिस ब्लू का तरफ से फ़ोन चला जाएगा। मन में जो भी डाउट है क्वेरीज है आप कर लीजिएगा, अगर आप इंटरेस्ट रहेंगे तो ही ज्वाइन होइए। तो चलिए शुरू करते हैं अभी सॉफ्टवेयर का डेमोस्ट्रेशन पे। अब सॉफ्टवेयर का बेसिक काम क्या होता है? सॉफ्टवेयर का काम होता है सिग्नल देना। मन में सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है, जो काफ़ी सारा मार्केट में स्क्रिप्ट है, कौन सा स्क्रिप्ट में सिग्नल बन रहा है मुझे पता कैसे चलेगा? तो उसके लिए हम लोग का सॉफ्टवेयर में एक अलर्ट का सिस्टम होता है। कहीं पर भी कॉल बनेगा आपका स्क्रीन का ऊपर ऑटोमेटिकली एक मैसेज बॉक्स आ जाएगा साउंड के साथ। जैसे यहाँ पर लिख के आ रहा है get ready to sell Nifty pharma at the rate in that value. तो जो चार्ट आपका सामने खुला है उसमें और जो चार्ट आपका सामने खुला नहीं रहेगा, बैकग्राउंड में चल रहा है, उसमें भी कॉल आएगा तो आपका स्क्रीन के ऊपर पॉपअप आ जाएगा। और जब तक आप ये मैसेज बॉक्स को देख नहीं लेते, जब तक इसको क्लोज नहीं करेंगे, तब तक ये जाएगा भी नहीं। तो इतना दूर तक तो ठीक था। जो मार्केट में कॉल मिलेगा कैसे, ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा, ढूंढने का ज़रूरत नहीं है। अब मेन चीज़ है कॉल को आइडेंटिफाई करेंगे कैसे। जैसा निफ्टी फार्मा में देखिए, ये जो रेड कलर का एरो दिख रहा है ये आपका सपोज सेल का कॉल है। सेल जैसे ही बनेगा राइट साइड में ऐसे लिख के आ जाएगा जिस वैल्यू में सेल करना है, ऊपर में स्टॉप लॉस, नीचे में मेरा T one T two T three बोल के तीन टारगेट लाइन दिया हुआ है। अब इस कॉल को कैसे आइडेंटिफाई करना है जो वाकई ये कॉल कितना स्ट्रांग है, तो उसके लिए कुछ कंडीशन देखेंगे, जिसमें से फर्स्ट कंडीशन नीचे का जो रिबन है उसका कलर को रेड होना है, नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है वो रेड होके नीचे आएगा, मिडिल में देखिए एक वाइड लाइन है, अगर वाइड लाइन को नहीं तोड़ रहा है तो एक कैंडल वेट कर जी वेट कर लीजिए तो भी प्रॉब्लम नहीं है, बट कंडीशन मैच होना है। तो स्टार एक कंडीशन है, ऊपर में देखिए आपको एक रेड कलर का स्टार दिखेगा। मैं वन बाय वन बोल रहा हूँ, टोटल चार कंडीशन है, काफ़ी सिंपल है, ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, जो बहुत सारा चीज़ देखना पड़ रहा है। Signal जब भी बनेगा आपका पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, आपको जस्ट देखना है नीचे का रिबन का कलर रेड है या नहीं, नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है रेड होके मिडिल का व्हाइट लाइन को तोड़ के नीचे जाएगा। Signal का पहले एक स्टार बनेगा, देखिए यहाँ पर ऊपर में Signal का पहले एक स्टार दिख रहा है, और ये जो ब्लू कैंडल आपको दिख रहा है उसका एग्जैक्टली पहले देखिए आपको दो ग्रीन लाइन चल रहा है, यहाँ पे दो ग्रीन लाइन है, जो ब्रेक करके ऊपर चला गया उसका कलर रेड हो गया। तो ये टोटल चार कंडीशन अगर मैच होता है ओनली उसी कॉल पे हम लोग ट्रेड करेंगे, अदरवाइज नॉट. तो ये तो जस्ट एक परफेक्ट कॉल दिखाने का जस्ट एक एग्जाम्पल था। आप वहाँ पर एंट्री लिए, Target का हिसाब से आप निकल गए, अदरवाइज मैक्सिमम आप इतना दूर तक वेट कर सकते हैं जब तक ये लाइन दोबारा जीरो को तोड़ के ऊपर ना चला जाए। अब देखिए यहाँ पर एक बाय का कॉल बना था, इसमें क्या नेगेटिव पॉइंट था, नीचे का रिबन ग्रीन था, ये मैच था, लाइन इंडिकेटर जीरो का ऊपर था, ये मैच था, मतलब दो मैच हो गया, अभी भी दो बाकी है, एक है स्टार जो आया नहीं है, और ऊपर में देखिए ये दोनों लाइन रेड होके खड़ा है, तो ये सेलिंग का संकेत है। तो दो मैच हुआ, दो मैच नहीं हुआ, मतलब ये फॉल्स कॉल। फिर देखिए सेलिंग का कॉल यहाँ पर बना, इसमें क्या मैच है क्या मैच नहीं है देखेंगे। नीचे का रिबन चलिए इस कैंडल पे रेड हो गया था, स्टार पहले वाला कोई पकड़ना पड़ेगा, ऊपर का जो लाइन है वो भी रेड था, बट नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है देखिए व्हाइट का ऊपर मूव कर रहा है। अगर नीचे का लाइन इंडिकेटर व्हाइट का ऊपर मूवमेंट कर रहा है, इसका मतलब है मार्केट का जो स्ट्रेंथ है बाइंग के लिए ही है, आप सेलिंग नहीं कर सकते। तो अल्टीमेट मार्केट घुमा दिया। उसके बाद दोबारा यहाँ पर एक बाय का कॉल बना। अब ये बाय का कॉल परफेक्ट है। देखिए बाय का कॉल का पहले स्टार था, नीचे का रिबन ग्रीन था, लाइन इंडिकेटर ऊपर का था जीरो का ऊपर, और दोनों लाइन ब्रेक करके नीचे आया ब्लू कैंडल का पहले। तो ये है टोटल कंडीशन वाला कॉल, जिस कॉल में आपको एक कंडीशन मैच होते हुए दिखेगा ट्रेड ओनली उसी में करना है, अगर नहीं दिख रहा है तो ट्रेड ही नहीं करना है। तो ये निफ्टी फार्मा का चार्ट तो मैंने दिखाया। अब देखिए मैं बैंक निफ्टी का आज को पंद्रह तारीख है, अगर आप आज को बैंक निफ्टी में काम किए तो आपको पता है जो कितना प्रॉफिट या लॉस आप बियर किए। अब इस टाइप का मार्केट से बचना है, लॉस से प्रॉफिट का बारे में तो आपको छोड़ ही देना है। इस टाइप का मार्केट में प्रॉफिट नहीं आएगा बट लॉस नहीं हो गया तो यही आपके लिए बहुत बड़ा है। सबसे पहले देखिए बाइंग का कॉल बना था यहाँ पर मॉर्निंग को ही, अब इस बाय का कॉल का पहले कोई स्टार नहीं था, ये इस बाय का कॉल का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। और सेकंड नेगेटिव पॉइंट है बाय का कॉल का पहले जो ब्लू कैंडल बना है, इस कैंडल का हाई तोड़ने का बाद ही आपको बाय करना चाहिए था, जो हुआ नहीं। सेकंड जो सेल का कॉल बना है, इसमें चलिए देखते हैं क्या नेगेटिव पॉइंट था। स्टार बना था, नीचे का रिबन लेट था, नीचे का लाइन रेड होके नीचे आ रहा था, बट यहाँ पर देखिए जो दोनों लाइन ग्रीन होके नीचे चल रहा है, एक्चुअली ये यहाँ पर येलो लाइन का साथ मर्ज हो गया, इसलिए उतना समझ में नहीं आ रहा है। बट यहाँ पर दोनों लाइन जो रेड होके ऊपर जाना चाहिए था, जो गया नहीं, नीचे का तरफ भी ग्रीन है, मतलब सेकेंड सेल का कॉल भी फॉल्स कॉल हुआ। मतलब फर्स्ट बाय का कॉल में भी आप लॉस होने से बचे, सेकेंड सेल का कॉल में भी लॉस खाने से बचे। थर्ड बाय का कॉल में भी क्या करना चाहिए था, देखिए यहाँ पर स्टार बना था, लाइन न्यूट्रल का ऊपर था, सब कुछ था, बट यहाँ पर भी ब्लू कैंडल का हाई नहीं तोड़ा। तो ये ब्लू कैंडल Trend Reversal का कैंडल है, ब्लू कैंडल का हाई नहीं तोड़ेगा तो आप बाय नहीं कर सकते। तो ये बाय का कॉल में भी आप यहाँ पर ट्रेड नहीं किए। उसका बाद देखिए दोबारा यहाँ पर सेल का कॉल बना, स्टार बना था, नीचे का रिबन रेड था, लाइन न्यूट्रल का नीचे था, बट यहाँ पर भी दोनों लाइन ग्रीन होके ही नीचे चल रहा है, वो अभी भी ब्रेक करके ऊपर नहीं गया, तो ये भी मैच नहीं किया। फाइनली ये कंडीशन भी मैच नहीं किया। लास्ट जो सेल का कॉल है, आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो सेल का कॉल है, यहाँ पर स्टार बना, नीचे का रिबन रेड था, लाइन न्यूट्रल का नीचे आया, और दोनों लाइन देखिए जो वाला मैं बोल रहा था ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए ब्लू कैंडल का पहले, ये ब्रेक किया और ब्लू कैंडल का लो तोड़ा। तो अल्टीमेट ये जो कॉल बना था हम लोग का तीन बजकर दस मिनट पे, ये परफेक्ट था। मतलब टोटल डे में इतना सारा कॉल बना जो एक भी सही कॉल नहीं था, ओनली लास्ट सेल का कॉल को छोड़ के। तो this is a sideways market. Sideways market मतलब अलग सा कुछ नहीं है, जिस मार्केट में हम लोग काफ़ी लंबा लॉस खाते हैं और कंटिन्यूसली लॉस खाते हैं, एक बार बाय करते हैं दूसरा सेल करते हैं, बाय करते हैं सेल करते हैं, लॉस खाते रहते हैं। तो इस टाइप का मार्केट का सॉल्यूशन है इस इंडिकेटर। इसमें जो मेरा तीन से चार पैरामीटर है, अगर चार मैच होगा तो ही ट्रेड करेंगे, अदर्स नहीं करेंगे। और चार उसी में मैच होगा जहां पर कंडीशन फुलफिल कर रहा है, मतलब वहां पर आपको मौका मिलेगा प्रॉफिट बनाने के लिए। तो होपफुली समझ में आया है। निफ्टी फार्मा जस्ट दिखाना था जो कॉल कौन सा स्ट्रांग है, और बैंक निफ्टी दिखाना था जो क्या है SIDEWAYS MARKET, जहां पर मेरा कॉल एक भी मैच नहीं किया। तो this is very very important, थोड़ा सा सोचना है। अगर आप SIDEWAYS MARKET में लॉस से बच सकते हैं तो प्रॉफिट ऑटोमेटिकली ट्रेंडी मार्केट में कर लीजिएगा। तो होपफुली वीडियो समझ में आया है, अच्छा लगेगा तो लाइक से जरूर कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियो देखना है या मुझसे कांटेक्ट करना है तो वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, काफ़ी सारा वीडियोस है, कुछ वीडियो देख लीजिएगा, आइडिया हो जाएगा। Thank you, thank you so much, good bye.